और उनको ये डिसीजन पलटना चाहिए और 25 सितंबर या 30 सितंबर के आसपास ही पेपर कराना चाहिए। बच्चे कोई मशीन नहीं है कि आपने जब बोला तब वो तैयार हो जाएंगे। बेरोजगारी है, उसकी मजबूरी है कि वो अभी 7 घंटे पढ़ रहा था, बेचारा 12 घंटे भी पढ़ लेगा, उसे तो एक नौकरी लेनी है। बट ये बिल्कुल गलत है, नोटिफिकेशन में डेट होनी चाहिए, क्लियर डेट होनी चाहिए एग्जाम की, कोई टेंटेटिव नहीं होता। क्या बात का टेंटेटिव, किस बात का टेंटेटिव मैं पूछना चाहता हूं। हर चीज इनकी टेंटेटिव है, हर चीज। अरे कोई चीज तो फिक्स करो महाराज, हर चीज टेंटेटिव। मेंस की डेट वो भी टेंटेटिव, प्री की डेट वो भी टेंटेटिव, सब कुछ टेंटेटिव है। अरे ऐसे होता है क्या? नोटिफिकेशन में सितंबर अक्टूबर डाल रहे थे तब आप सीधा सीधा सितंबर लिख सकते थे ना। और नोटिफिकेशन में कहीं टेंटेटिव डेट्स नहीं होती। नोटिफिकेशन का मतलब है कि अब कमर कस ली आपने भी और बच्चा भी कस ले कि भाई अब एग्जाम इस डेट पे होगा, इस डेट पे प्री होगा, इस डेट पे मेंस होगा और बच्चे को इस डेट पे ज्वाइनिंग मिल जाएगी। ये तरीका होता है। नोटिफिकेशन के मायने क्या है बस। तब तो आप एक पेज का नोटिफिकेशन निकाल के कह देते सीधे कि बस फॉर्म भर लेना आज से, पेपर जब होगा तब आपको बता देंगे। कितने बच्चे तो इतने गांव दूर दराज से हैं जिनको ये खबरें मिल तक नहीं पाती। कई बच्चों को लगेगा यार इनको प्रॉब्लम। अरे हम समझते हैं, हमें मालूम है ये चीज क्या है। आज तक एसएससी ने किसी भी इशू पर क्या बच्चों से बात की? उन्होंने बोला कि हाँ ये प्रॉब्लम हो गई, हम इसको ठीक कर देंगे। हर बार तो हम ही लोग आके ट्विटर पे चिल्लाए, यहां वहां तमाम जगह जाके चिल्लाए, तब तो वो अपनी गलती ठीक करते हैं, उनकी कोई जिम्मेदारी नहीं है। उन्होंने तो सीधे नोटिफिकेशन में क्या लिखा है, आप शब्द पढ़िए उनके नोटिफिकेशन के, क्योंकि राजा है वो कुछ भी कर सकते हैं। मैं नहीं समझता इतना अधिकार किसी को भी है। उनका कहना सीधा यह है, commission has decided to conduct, commission ने डिसाइड किया है। अगर बच्चे ही अभी बाइकआउट एसएससी कर दें और कोई भी एग्जाम देने ना लाए तो खाक लेगा, कमीशन का डिसीजन मायने रखेगा। हमें मालूम है 2017 में कैसे हमने सीजीओ कॉम्प्लेक्स के बाहर भी धक्के खाए थे और कितने बच्चे ऐसे होते हैं, हम भी अपने टाइम पे कि ये फॉर्म कैंसिल हो गया, ये अलग-अलग तरीके के बहाने निकालते रहते हैं। कभी ये सिग्नेचर के नाम पे फॉर्म कैंसिल कर देंगे, कभी फोटो के नाम पे कैंसिल कर देंगे। बैंक का एग्जाम डेट देख लीजिए, बिल्कुल क्लियर रहता है। और ऐसे बहुत सारे एग्जाम है जिनका एग्जाम डेट क्लियर रहता है नोटिफिकेशन में। आप क्यों नहीं कर सकते? आपने तो मजाक बना दिया एग्जाम का कि ऑनलाइन का जमाना है, हम तो एक रात पहले भी बताएंगे। इतनी बेरोजगारी है, बच्चा पहुंच जाएगा, जैसे गुजरात में पहुंचा था, रेलिंग टूट गई थी। बेरोजगारी का कितना तमाशा बनाया जा रहा है, कितना मजाक बनाया जा रहा है, कितना फायदा उठाया जा रहा है, ये इसी बात से पता चल सकता है। बच्चों को नहीं होगी प्रॉब्लम, वो कहेंगे ठीक है यार हमें तो नौकरी मिल रही है, जैसे तैसे भी दे। एसएससी क्यों एहसान कर रही है? एसएससी, एसएससी का फर्ज नहीं है, देश चलाने का फर्ज नहीं है। देखा ना आपने क्या हुआ बांग्लादेश में, जब बच्चे नाराज हुए, जब युवा नाराज हुए तो, तो भाई इन लोगों का फर्ज है, आप इसको एहसान मत समझिए। एहसान समझ के एसएससी को, अरे एसएससी ने जो किया वो सही। मैं तो यही कहूंगा कि आप अपनी तैयारी मत छोड़ो और होप भी मत छोड़ो। वैकेंसी बहुत ज्यादा है, कट ऑफ भी कम जाने के चांसेस हैं। अब भाई अगर आप 10 घंटे पढ़ रहे थे, 8 घंटे पढ़ रहे थे, तो 12 घंटे पढ़ना चालू कर दो।